हेलो नमस्कार दोस्तों, अभी अभी मिली मौसम की ताज़ा जानकारी के मुताबिक मध्य प्रदेश में जो है भोपाल सहित और जो है इंदौर सहित आसपास के इलाकों में अच्छी खासी हीट वेव और भारी गर्मी के जो है संभावना जताई जा रही है। कहां पर कैसा रहेगा, कब आपको गर्मी से राहत मिलेगी, पूरी जानकारी जो है इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा। तो अगर आप मध्य प्रदेश में कहीं पर भी रहते हैं तो इस वीडियो को जल्दी से लाइक कर दीजिए, इस चैनल को लाल वाला बटन दबाकर सब्सक्राइब कर दीजिए, साथ में घंटे के आइकन को दबाकर ऑल पर क्लिक कर दीजिए और हमें कमेंट करके बताइए क्या मध्य प्रदेश के कौन से जिले, गांव या शहर में रहते हैं। तो दोस्तों मध्य प्रदेश में गर्मी के तेवर एक बार फिर से तीखे हो गए। मौसम वैज्ञानिकों के मुताबिक वर्तमान में कोई भी सिस्टम सक्रिय नहीं है, इसी वजह से आसमान साफ है और सूर्य की किरणें सीधे पड़ रही है। राजस्थान, गुजरात और महाराष्ट्र से आ रही गर्म हवा ने पूरे मध्य प्रदेश में तपिश को बढ़ा दिया है और बताया जा रहा है कि हवाओं की दिशा भी पश्चिमी और उत्तर पश्चिमी हो गई है। वहां से आ रही गर्म हवाएं भी जो है अपना असर दिखाना शुरू कर चुकी है। पूर्वी और पश्चिमी मध्य प्रदेश के ग्यारह जिलों में लू का प्रकोप झेल रहे, कई स्थानों पर लू चली है और मौसम विभाग ने जो है नर्मदापुरम, ग्वालियर और छतरपुर जिलों में तीव्र लू चलने की संभावना जताते हुए ऑरेंज अलर्ट भी जारी किया गया है। वहीं दोस्तों खंडवा, रतलाम, खरगोन, गुना, शाजापुर, जबलपुर और दमोह, सतना, सागर और रीवा जिले में लू को लेकर येलो अलर्ट जारी किया गया है। वहीं मौसम विभाग की माने तो बताया गया है कि अगले दो से तीन दिनों तक हवाओं की दिशा बदलने पर पारे में और वृद्धि का क्रम तो है थोड़ा थम सकता है, यानी कि थोड़ा बदलाव देखने को मिलेगा। बयालीस डिग्री पारा यहाँ चली लू। तो दोस्तों पिछले दो दिनों के दौरान खरगोन, नर्मदापुरम, खजुराहो और नौगांव में दिन का पारा सबसे अधिक रहा। यहाँ पर बयालीस डिग्री के करीब टच हो गया है तापमान। वहीं रतलाम में लू चली और मौसम वैज्ञानिकों का कहना है कि पूरे के पूरे प्रदेश में मौसम विभाग ने जो है प्रभावित करने वाला कोई विशेष सिस्टम तो सक्रिय नहीं हुआ ये बताया। साथ में गुजरात, महाराष्ट्र और राजस्थान में लगातार तापमान बढ़ रहा है। इसी वजह से दोस्तों वहां से आ रही गर्म हवाओं से मध्य प्रदेश में दिन के तापमान में एक बार फिर से बढ़ोतरी होने लगी और यह सिलसिला शुरू हो गया है। नर्मदापुरम, खरगोन, रतलाम, गुना, ग्वालियर, जबलपुर, नौगांव, दमोह, सतना, सागर, सीधी और टीकमगढ़ में लू चली है। मौसम विभाग की माने तो भोपाल में अधिकतम तापमान दोस्तों उनचालीस पॉइंट आठ डिग्री सेल्सियस और न्यूनतम तापमान अठारह पॉइंट दो डिग्री सेल्सियस रहा। इंदौर में अधिकतम तापमान अड़तीस पॉइंट दो चार डिग्री सेल्सियस और न्यूनतम तापमान इक्कीस पॉइंट छह डिग्री सेल्सियस रहा। जबलपुर में अधिकतम तापमान चालीस पॉइंट छह डिग्री सेल्सियस और न्यूनतम तापमान इक्कीस पॉइंट चार डिग्री सेल्सियस रहा। ग्वालियर में अधिकतम तापमान इकतालीस पॉइंट चार और न्यूनतम तापमान सत्रह पॉइंट छह डिग्री सेल्सियस रिकॉर्ड किया गया। और अगले दो से चार दिनों के दौरान पूरे के पूरे मध्य प्रदेश में अच्छी खासी गर्मी रहेगी, तो कई जगहों पर उतार चढ़ाव लगातार जारी रहने की संभावना काफी अधिक जताई जा रही है। मौसम विभाग की माने तो दोस्तों इंदौर में जो है जहां पर तेज हवाएं चल रही थी वहां पर अब भारी गर्मी पड़ रही है और मौसम विभाग की माने तो अगले दो से चार दिनों के दौरान कहीं पर भी कोई राहत नहीं मिलेगी। मौसम विभाग की माने तो दोस्तों जो है कटनी में भी भारी से भारी गर्मी रिकॉर्ड की जा रही है और बताया जा रहा है कि इकतालीस के करीब यहाँ पर भी तापमान चला गया है। वही दोस्तों भोपाल में चार दिन के बाद थोड़ी गर्मी से राहत मिलेगी, तेज हवाएं चलने के अनुमान है। सीधी में काफी ज्यादा जगहों पर गर्मी है, बड़वानी में भारी गर्मी, ग्वालियर में भारी गर्मी, धार में भारी गर्मी और साथ में उज्जैन और हरदा, शिवपुरी, मंदसौर, रायसेन, राजापुर, विदिशा, श्योपुर, अशोकनगर, सतना, गुना, खंडवा, डिंडोरी, होशंगाबाद, सिंगरौली, इन जगहों पर भी चालीस के करीब आसपास जो है तापमान रिकॉर्ड किया जा रहा है और भारी गर्मी का प्रकोप लगातार जारी रहने की संभावना। यह था मध्य प्रदेश का मौसमी सिस्टम। अगर आपको वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक जरूर करना, चैनल को सब्सक्राइब जरूर करना। तो मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।